जैहिन दोस्तों आप सभी के प्रवेसर आपके सामने फिर एक नई कोशन के साथ हाजिर है और यह रहा इस्क्रीन पे कोशन स्टेटमेंट को एक्जामनर ने इस तरह से लिखा हुआ है तो चेक करते जड़ा यह देखिए क्या मैं इस T को 1st letter पे लिया हूँ? क्या मैं इस N को मैं 2nd position पे लिया हूँ? क्या इस E को मैं 3rd पे लिया हूँ? M को मैंने as it is रखा? Yes. E को मैंने as it is रखा? T को मैंने as it is रखा? S को मैंने as it is रखा? A को मैंने as it is रखा? और फिर T को मैंने जीटी रखा, S को मैंने जीटी रखा यानि कि सिंपल सी बात है, examiner ने इसकी mirror image निकाल दी यानि कि इसको change कर दिया पूरा वहाँ से उसने examiner ने उठाया और इसको उल्टा कर दिया तो आप भी इसको उठाईए और उल्टा कर दीजी यानि कि पहनल लेटर तो आपका L मिलना चाहिए तो इसका मतलब ये तो गया गया अब यहाँ पर L है, अब L के बाद मेरा A आना चाहिए इसमें मेरा C आ रहा है, यानि ये भी गया यानि कि option तो मेरा कहीं न कहीं A correct है फिर भी चेक कर लेते हैं, एक के बाद मेरा C मिलना चाहिए बिल्कुल है आई मिलना चाहिए बिल्कुल C के T है, आई है फिर मेरा क्या L भी है, फिर O भी है और P भी है यानि कि इस question का answer तो मेरा ये ही है और ये रहा आपके लिए question of the day और मिलते हैं इस question के solution के साथ नेक्स वीडियो में जब तक के लिए जय हिंद